नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं AMIT BHOBHIA। दोस्तों, मेरे हाथ में इस वक्त हैं Gulabi sundae के अंडे, जो मैं आपको दिखाऊंगा। मेरे पास इस वक्त हैं Gulabi sundae और उसके द्वारा जो अफेक्ट किए हुए जो टिंडे हैं वो भी हैं। सारी की सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा और उसी के साथ साथ इसकी रोकथाम के उपाय भी मैं आपको बताऊंगा। इस बार हमने 36 एकड़ भूमि के अंदर नरमे की फसल जो है वो लगाई है। बहुत से लोगों को मैंने देखा है जिनके यहाँ पे अच्छा खासा नरमा खड़ा है, वो उसको Gulabi sundae के डर से जोत दे रहे हैं और उसके बाद में उसी खेत के अंदर या तो ग्वार की फसल ले रहे हैं या फिर धान की बुआई कर दे रहे हैं। तो हम कैसे Gulabi sundae को ख़त्म कर सकते हैं, कैसे इस लड़ाई को जीतकर बहुत जल्द अच्छी फसल जो है कपास की या नरमे के हम ले सकते हैं, क्योंकि नरमे का भाव इस बार बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल से भी ज़्यादा रहने की उम्मीद है। तो आप लोग अब इसको ध्यान से देखिए, पहले समझिए कि अंडे कैसे होते हैं, अंडे कैसे होते हैं, इफेक्ट कैसे करती है, वो सारी चीज़ें समझने के लिए आपका पूरा का पूरा फोकस मैं कैमरे का यहाँ पे करवा देता हूँ और फिर आपको सारी चीज़ें समझाता हूँ। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले तो इस पत्ते के ऊपर आप Gulabi sundae के जो अंडे हैं वो देखो। ये हैं Gulabi sundae के अंडे जो आपको ऑरेंज कलर के दिखाई दे रहे हैं। ऑरेंज कब होते हैं? पहला और दूसरा दिन होता है, उसके अंदर अंडे सफेद रंग के होते हैं, जैसे अब आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब जो अंडे दिखाई दे रहे हैं ये है ऑरेंज, इसका मतलब ये तीसरा और चौथा दिन है इन अंडों का। चौथे दिन के बाद ये अंडे जो हैं फूट जाएंगे और इनमें से जो बच्चा निकलेगा, यानी जो इसमें से लार्वा निकलेगा, वो इस हिस्से के जरिए, जो जैसे ये छोटा टिंडा आपको दिखाई दे रहा है, इस टिंडे के इस हिस्से के जरिए, कलेक्स बोलते हैं इसके, कलेक्स के नीचे अंडे होते हैं, तो यहां से वो अंदर घुस जाएगा। किसके अंदर घुस जाएगा? टिंडे के अंदर घुस जाएगा। और टिंडा आपको एकदम साफ नजर आएगा, जैसे ये साफ आ रहा है ना टिंडा नजर, एकदम एकदम साफ नजर आएगा। टिंडे के ऊपर कोई दाग धब्बा नहीं आएगा, कोई छेद नहीं दिखाई देगा, लेकिन इसके अंदर आपको सुंडी मिलेगी। हमारे ही खेत का है, ये देख लीजिए, टिंडे के अंदर सुंडी घुसी और उसने इसको नुकसान पहुंचा दिया। ये हाल केवल इसका नहीं है, छोटा सा टिंडा दिखाता हूं आपको, बिल्कुल छोटा सा। ये देखिए, मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे कैमरे से आपको सारी चीजें सही दिख रही होंगी। ये देखिए, इसके अंदर भी सुंडी है, छोटा सा बिल्कुल। और एक टिंडा ये है, इस टिंडे के अंदर देख लीजिए, यहां भी इसके अंदर भी जो है सुंडी आ गई है। ठीक है, अभी और नए टिंडे भी हैं, जैसे ये टिंडा है, इसको अगर हम उतार के देखते हैं इसका पूरा, तो एकदम साफ नजर आएगा ये टिंडा। ठीक है, ये देखिए पूरा साफ नजर आ रहा है ना। लेकिन इसके बाद भी मैं तो चाहूंगा कि इसके अंदर ना हो, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इसके अंदर भी Gulabi sundae होगी। ये रैंडम सैंपल लेके आया हूं मैं हमारे खेत से।
ये देखिए बाकी टिंडा साफ है, लेकिन इस हिस्से में सुंडी का अटैक जो है वो नजर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये रैंडम सैंपल लेके आया हूं मैं, हमारे खेत के ही सैंपल हैं। मैं बताऊं दोस्तों आपको, हमने छह टिंडे तोड़े जिनमें से एक बिल्कुल साफ था, बाकी सभी के अंदर कुछ ना कुछ हमें मिला, जैसे इसके अंदर भी मिला, ठीक है, अभी आपके सामने तोड़ा है। बाकी ये छोटे छोटे और भी लेके आया हूं। इतना छोटा टिंडा होता है उसके ऊपर भी अटैक हो जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस Gulabi sundae से कैसे बचा जाएगा, मैं इन अंडों को यहाँ पे रखूंगा और इनके ऊपर भी एक्सपेरिमेंट करके बताऊंगा, क्योंकि तीन से चार दिन बाद में इनमें से जो सुंडी निकलेगी वो जाएगी कहाँ पर, ये हम देखेंगे। और ये देखिए बिल्कुल छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा निकाला है मैंने, इसके अंदर भी यहाँ पे आपको सुंडी नजर आ रही होगी। ये देखिए अंदर से ये जो टिंडा है ये खराब हुआ हुआ है, ठीक है। तो ये बिल्कुल प्योर एक्सपेरिमेंट आपको दिखा रहा हूं मैं। ये एकदम आपको कलेक्स के नीचे का भाग जो है बिल्कुल साफ नजर आ रहा होगा, सारी की सारी चीजें, लेकिन इसको भी हम जब तोड़ेंगे, छोटा सा टिंडा है बिल्कुल। और मजे की बात तो ये है कि इसके ऊपर स्प्रे भी की हुई है, उसके बाद भी इसके अंदर भी ये देखिए ये सुंडी का भाग आपको नजर आ रहा होगा, इसके अंदर भी सुंडी है। तो अब इनसे बचा कैसे जाए इसके बारे में समझते हैं। और हाँ, इन अंडों का क्या होगा ये जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इन अंडों से जब बच्चे निकलेंगे उनकी वीडियो भी बनाई जाएगी। तो दोस्तों बाकी सब तो परमात्मा के हाथ में है, लेकिन हम लोगों ने निश्चय कर लिया है कि हमारे पास जो छत्तीस एकड़ के अंदर नरमे की फसल है, हम उसे किसी भी हाल में जो है जुताई नहीं करेंगे, दूसरी फसल वहां पे नहीं बोएंगे। हम हर हाल में ज्यादा से ज्यादा स्प्रे करके उस नरमे को बचाने का प्रयास करेंगे। हमारा टारगेट है सात से आठ स्प्रे हर महीने करना, ये हमारा टारगेट है। लेकिन अभी देखना होगा कि उससे ये सुंडी जो है वो खत्म हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। मैं आप लोगों से यही कहूंगा, जिनके पास नरमे की फसल है वो लोग एक तो फसल बीमा योजना के तहत बीमा जरूर करवा लें। दूसरा, अगर आपने किराए पे भूमि ली है, अगर आपने ब्याज पे पैसे लेके खेती कर रहे हैं, आपके पास पूरे संसाधन नहीं हैं, तो आप इस फसल से शिफ्ट कर जाइए और जो भी अगली फसल है, अगर आप पी आर एक सौ छब्बीस बोना चाहते हैं, जो धान की ऐसी फसल है जो थोड़े दिनों में हो जाती है, तो आप वो बो लीजिए। उसको लेकर एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, उसका थंबनेल कुछ ऐसा है। और अगर आप Gulabi sundae होने के बाद भी ये फसल करना चाहते हैं और इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स करना चाहते हैं, तो आप Gulabi sundae के पूरे के पूरे जीवन चक्र को समझिए और कैसे इसको रोका जा सकता है, अमेरिका वालों ने कैसे रोका, वो सब चीज़ें समझिए। वो आपको यहाँ पर जो वीडियो दिखाई दे रही है इसके अंदर समझ आएगा। मैंने आज से डेढ़ दो महीने पहले ये वीडियो बना दी थी, तो इसको समझिए। इसमें एरिजोना यूनिवर्सिटी की रिसर्च के अंदर जो बातें बताई गई हैं वो समझाई गई हैं। खैर, भगवान करे सभी किसानों को Gulabi sundae से राहत मिले। देखते रहिए ABC INDIA.